Hello guys, good morning. I hope so you are very well done. बहुत बढ़िया होंगे आप लोग। तो गाइस अभी हम जहाँ पे रुके थे, जोशीमठ में रुके हुए थे। अभी लगभग 280 किलोमीटर का डेस्टिनेशन था हमारा। और क्या बोलते हैं, अभी फिर रात को खाना खुना खा के हम सो गए थे। एंड अभी हम जाएंगे badrinath जी के लिए, लगभग यहाँ से 40 किलोमीटर के दायरे में है। प्रस्थान करेंगे अराउंड 8-9 बजे के अराउंड। फिर शाम को पीपल कोटी में रुकेंगे। थोड़ा आज मैं आपको badrinath का सब कुछ दिखाऊंगा, बहुत सुंदर नज़ारा है अभी। सो गाइज ये देखो आप लोग व्यू, क्या गजब का व्यू है। मतलब ये देखो ग्लेशियर, मज़ा आ गया यार देख के। सो गाइज काफ़ी अच्छा लगा है मतलब यहाँ पे ठहर के। और दूसरी बात ये ठंडा भी यहाँ पे काफ़ी ठंडा है। फरवरी का टाइम चल रहा है ऐसा लग रहा है, क्योंकि आप लोग आओ थोड़ा सा कपड़े वगैरह लेके आना, टी शर्ट शर्ट वगैरह में मत आना कभी, क्योंकि इस बार तो ठंडा रहेगा ही रहेगा, ठीक है। और तूफान भी काफ़ी चल रहा है, थोड़ा संभल के आना।
एंड नाइट स्टे हमने जोशीमठ में किया था, काफ़ी अच्छी जगह है और यहीं पे हम ठहरे हुए थे रात को। और अभी हम नाश्ता करके badrinath जी के लिए थोड़ी देर में 10 मिनट में हम यहाँ से निकल जाएंगे। काफ़ी अच्छी जगह है, आप लोग भी ज़रूर आना। और हमारे फैमिली ग्रुप भी हमारा बैठ गया है, तो अभी हम चलते हैं यहाँ से। आप लोग भी पहाड़ों में जितनी बार आए होंगे मतलब अलग ही वाइब आती है मतलब पहाड़ों में आके। मतलब ये आप यहाँ का व्यू देखो यार, क्या ज़बरदस्त व्यू है। पहाड़ भी एकदम क्लियर दिखाई दे रहे हैं, मतलब वाह मज़ा आ गया भाई, एक नंबर व्यू।
6 महीने।
ये देखो आप लोग, मतलब वाह क्या सुंदर दृश्य है, मन मोहित हो गया यार। ये आ गया भैया डेंजर जोन, यहाँ को आओ संभल के आना, क्योंकि नीचे इतनी भयंकर खाई है ना, जैसे हॉलीवुड की में मूवी चलती है ना वैसे ही। और काम चल रहा है, सिंगल रोड है, क्योंकि वेटिंग पे रहते हैं, एक साइड से जब बसें जाती हैं तो दूसरी साइड से छूटती है, तो ऐसे तो संभल के आना इस साइड को, यहाँ को बहुत ही खतरनाक एरिया है। और हमारी डेस्टिनेशन लगभग 25 किलोमीटर रह गई है, 25 किलोमीटर रह गया हमारा badrinath. और फूलों की घाटी भी यहीं से जाता है रास्ता, लगभग वो 17 किलोमीटर है यहाँ से। हेमकुंड साहिब यहाँ से लगभग 19 किलोमीटर का दायरा है। ये देखो माणा 27 किलोमीटर रह चुका है। काफ़ी अच्छा दृश्य है और अभी सभी लोग एंजॉय करते हुए जा रहे हैं हमारे साथ। ये आ गया सेकंड डेंजर जोन, बहुत भयंकर। ये मतलब पहाड़ी को काट के सड़क बनाई जा रही है यहाँ पे, बहुत तगड़े से काम चल रहा है। और फाइनली अभी हम badrinath जी पहुंच गए हैं। लगभग यहाँ से 1 किलोमीटर का डेस्टिनेशन रह गई है हमारी। अभी हम थोड़ा गाड़ी वगैरह पार्क करते हैं, फिर उसके बाद अभी फिर हम गाड़ी पार्क कर लिए हमने एंड चलते हैं आगे।
कि काफ़ी ठंडा है, मतलब ठंडी ठंडी शीतलहर चल रही है, शीतलहर।
सीधा दिमाग पे लग रही है जाके ठंडी ठंडी हवाएं।
और ये हमारा फैमिली ग्रुप है जो हमारे साथ आया हुआ है। आप पीछे का व्यू देखो, क्या ज़बरदस्त व्यू आ रहा है, एकदम क्लीन दिख रहा है, मतलब कोई पोल्यूशन नहीं, कोई कुछ नहीं है। और ये रास्ता निकलता है badrinath जी के लिए, मतलब है तो हम badrinath में ही, टेम्पल के लिए रास्ता निकलता है आगे। तो अभी हम चलते हैं फिर आगे की ओर। और जो ये रास्ता देख रहे हैं ये badrinath से आने का रास्ता है, जाने का इधर से है, तो हम इधर से जाएंगे अभी। बाकी आप ना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी आपको, और कैसा मतलब नेचर, जो लोग नेचर से कनेक्ट हैं मतलब उनको कैसा लगा वीडियो यहाँ का। ये देखो श्रद्धालुओं की भीड़, मतलब 2-2 किलोमीटर की लाइन लंबी लगी हुई है, 2-2 3-3 किलोमीटर के दायरे में, मतलब बहुत ही ज़्यादा भीड़ है आज। तो अभी हम चलते हैं आगे। और आप ना यात्रा में मतलब ये भी सवारी कर सकते हो आप ऐसे यहाँ पे। अभी हम तप्त कुंड की ओर चलते हैं, थोड़ा तप्त कुंड में हम स्नान वगैरह कर लेते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार यह भी माना जाता है कि नीलकंठ की पहाड़ियों से इस पानी का उद्गम है। कहते हैं कि भगवान badrinath ने यहाँ तप किया था, वही पवित्र स्थल आज भी तप्त कुंड के नाम से विश्वविख्यात है।
गाइस तप्त कुंड में हमने स्नान कर लिया है, काफ़ी मज़ा आया, मतलब बहुत सुकून मिला है स्नान करके। एंड आप लोग भी आओ तो यहाँ पे ज़रूर स्नान करना बहुत। बाकी मैंने स्नान वगैरह कर लिया, अभी हम बद्री विशाल के दर्शन करने जाएंगे बस।
और जो यहाँ पे मुख्य धारा है उसको मतलब अलग अलग भागों में बांटा गया है, महिलाओं के लिए अलग है और पुरुषों के लिए अलग है स्नान कुंड। फाइनली मंदिर में पहुँच गए हैं। जय हो बद्री विशाल, हर हर महादेव। पौराणिक कथाओं की मान्यता यह भी है कि एक बार जब विष्णु भगवान तपस्या में लीन थे तो अचानक हिमपात होने लगा। तब माता लक्ष्मी ने बेर यानी बद्री के पेड़ का रूप धारण किया और उन्हें धूप, बारिश, बर्फ से बचाया। तब भगवान विष्णु की आंख खुली तो उन्होंने देखा कि देवी लक्ष्मी स्वयं बर्फ से ढकी हुई थी। और शास्त्रों के अनुसार यह भी माना जाता है कि badrinath dham को दूसरा बैकुंठ धाम भी कहा जाता है। एक बैकुंठ धाम क्षीर सागर और दूसरा विष्णु भगवान जो कि धरती यानी badrinath में स्थित है। और badrinath dham दो पर्वतों के बीच बसा है, जिसे नर पर्वत और नारायण पर्वत भी कहा जाता है।
सो गाइस दर्शन हो चुके हैं एंड अभी हम फिर यहाँ से निकलेंगे थोड़ी देर में। और काफ़ी अच्छा लगा दर्शन करके, सुकून मिल गया मन को। तो आहा, जय बद्री विशाल। और बाकी काफ़ी सौभाग्य प्राप्त हुआ था कि दर्शन करके। अभी हम गाइस अभी जा रहे हैं होटल में और थोड़ा माणा साइड में आ जाएं घूम के, जो मेन बॉर्डर है यहाँ का, फर्स्ट विलेज बोला जाता है। अभी वहीं पे जाके फिर हम होटल में चलेंगे थोड़ी देर में। अभी थोड़ा फिर उसके बाद चलते हैं आपको शाम तक, मॉर्निंग में निकलेंगे कल हरिद्वार के लिए। चलो भाई,
व्यू देखो आप लोग, क्या ज़बरदस्त व्यू है, मतलब कोई पोल्यूशन नहीं, कोई कुछ नहीं, मतलब नॉन पोल्यूटेड एरिया। क्या ज़बरदस्त व्यू है भाई, एक नंबर। और यहाँ से चाइना बॉर्डर लगभग 24 से 25 किलोमीटर के दायरे में है।
गाइस ये है आपका इंडिया ना फर्स्ट इंडिया विलेज माना, इंडिया का सबसे पहला गांव माना जाता है। ये पहला लास्ट था, अब ये पहला कर दिया है। और ये देखो आप लोग क्या तगड़ा व्यू हो रहा है यहाँ का, अल्टीमेट। थोड़ा सा चाय वगैरह पी लेते हैं और फिर हम होटल के लिए निकलते हैं। होटल अराउंड यहाँ से 81 किलोमीटर के दायरे में है, तो अराउंड 2.5 घंटे का रास्ता है। तो आराम से जाएंगे एंजॉय करते हुए। बाकी अभी हमारे यात्री लोग भी हैं जो अभी बैठे हुए हैं कार में।
कुछ भी बोलो यार, दिल से बहुत सुकून मिल रहा है यहाँ पे आके। और फाइनली अभी हम पीपल कोटी पहुँच गए हैं। हमारी डेस्टिनेशन लगभग 3-3.5 घंटे की थी और यहाँ पे हम रुके हुए हैं। और होटल के बाहर का व्यू, यानी रूम के बाहर का व्यू देखो आप, क्या ज़बरदस्त व्यू है। ये देखो
गाइस अभी हम होटल बद्री केदारनाथ में ठहरे हुए हैं, मतलब ये होटल है। अभी यहीं पे आज खाना वाना और सोना वगैरह होगा हमारा। और मॉर्निंग में अराउंड हम 7 साढ़े 7 बजे निकलेंगे। 7-8 घंटे का रास्ता है, 7 घंटे के अराउंड हरिद्वार के लिए, और फिर उसके बाद घर के लिए रवाना हो जाएंगे। बाकी 7-8 मॉर्निंग में मिलता हूँ मैं आप लोगों को। और
कुछ ऐसा व्यू है अंदर का रूम का।
थोड़ा सा पेंटिंग वगैरह काम पड़ा हुआ है जी। और ये हमारे साथ टूर पे गए थे। कैसे हुई दर्शन,
बढ़िया,
कैसा लगा badrinath आपको?
बहुत बढ़िया, भीड़ बहुत है।
भीड़ बहुत थी।
हम्म।
अच्छा, अभी आपने जो यहाँ का व्यू देखा होगा, बहुत जब भी मतलब अल्टीमेट लेवल का है। मतलब मेरे को खुद लोग आते हैं पहाड़ों में मतलब एक एंजॉय के लिए, मैं आता हूँ सुकून के लिए। ठीक है।
और अभी हम सुबह का नाश्ता करके, नाश्ते में डोसा है, और निकलते हैं थोड़ी देर में। ये थोड़ा सामान वगैरह रख लेते हैं गाड़ी में, फिर हम चलते हैं। और अभी हम करण प्रयाग पहुँचे हैं। काफ़ी अच्छा दृश्य है करण प्रयाग का भी, मज़ा आ गया मतलब ये यहाँ का व्यू भी देख के। ये देखो आप लोग यहाँ का ब्रिज, ये देखो अपना स्विट्ज़रलैंड, ये भी स्विट्ज़रलैंड से कम थोड़ी है। ऑलमोस्ट पौड़ी हम पहुँच गए हैं अभी। हर हर महादेव। और फाइनली हम हरिद्वार पहुँच गए हैं। जय बद्री विशाल की कृपा से हमारी यात्रा बहुत अच्छी रही है। अभी हम स्नान वगैरह करके यहाँ से घर के लिए थोड़ी ही देर में प्रस्थान करेंगे। हर हर गंगे।
तो गाइस ब्लॉग को मैं एंड करता हूँ। अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगे लाइक कमेंट शेयर इसको जरूर करना। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे ही नेक्स्ट ब्लॉग में।